हेलो दोस्तों, कैसे हैं हाप सब लोग, ग्रीन इक रटिका में स्वाकते हैं आप सब लोगों का, दोस्तों मैं आपको आज ये कैसा हम फूल दिखा रहा हूं, इसको लेखungen, आप पहचान गशे होंगे कि ये किसका फूल है, दोस्तों, आप सही समझ रहे ह Grade इस का नाम है अप प्राजिता इसका प्रचलित नाम है दोस्तों और इसका विष्णु प्रिया भी कहते हैं इसको इसको किष्णु प्रिया भी कहते हैं दोस्तों भगवान विष्णु को आति प्रिया पुस्पों में ये दोस्तों पुस्प सरप्रथम है दोस्तों इसका पुराणिक महत्त तो ह ही है और साथ ही साथ इसका साइंटिफिक इंपोर्टेंस है दोस्तों यह जो आपको फुस्प होता है इसका पौराणिक महत्र देखा जाए तो नाम ही इसका अपराजिता है करके दोस्तों अगर यह फुस्ति आपके घर में लगा हुआ है तो आपके गार्टन की सोभा बढ़ाए गाए व रहे तो इस बहुत रहेए तो दोस्तों आपको बिलिब नहीं होगा यह कभी अगर आप इस ब्रचे को घर में लगाए हैं तो दोस्तों आप कबھی भी पराजित नहीं हो सकते। पराज็ का सामना आपको नहीं रेखना पड़ेगा। इसलिए नाम भी इसका अपराजिता है। दोस्तों, भगवान विश्नु को बहुत ही प्रिय है। पृति दिन आप भगवान विश्नु में, भगवान सियू में और भगवान सनी में इस पुस्प को अरपित करिए दोस्तों आप देखेंगे कि आप कुछ महीनों बात आपके सभी कारी सिद्ध होने सुरू हो जाएंगे दोस्तों इसको तांत्रिक विद्ध्या में भी उपयोग किया जाता है इस बिंब्रच को जगा कर तांत्रिक अपने कारी को सिद्ध करते हैं दोस्तों ये वसी करण में भी काम आने वाला पौदा है दोस्तों इसको जागरत करके अपने घर के बाहर टांग देने पर आपकी हर कारी सिद्ध होते हैं दोस्तों आप अपने घर में इस पौदे को जरूर लगाएं बैग्यानिक अगर महत्तो की बात करते हैं दोस्तों तो इसका महत्तो यह होता है कि इसकी पतियों को अगर प्रितिन आप एक दू पतियों चबा ले कर गाते हैं तो आपको आपके लिवर बहुत ही मजबूत होने वाला है दोस्तों पी लिया वगरा की कभी भी समस्या नहीं हो सकते दोस्तों और आपका पाचन भी बहुत सही रहेगा दोस्तों चलते हैं आज और मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में थैंक्यू फॉर वाचिंग दोस्तों हैपी गार्णिंग बाई बाई